ऑल राइट गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ES6 modules के बारे में। ES6 modules एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि जब आप कोड लिखते हो तो वो कोड बहुत ज़्यादा बड़ा होता है एंड जब आप कोई सॉफ्टवेयर बनाते हो तो उसमें बहुत सारा कोड यूज़ होता है। तो हम अपने कोड को कैसे मॉड्यूलराइज कर सकते हैं, कैसे हम डिवाइड कर सकते हैं अलग अलग फाइल्स में, ये हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो चलिए प्रैक्टिकल से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि प्रैक्टिकल से बहुत ज़्यादा समझ में आता है, ना कि आप थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट समझोगे तो ज़्यादा समझ में आएगा। तो प्रैक्टिकली मैं आपको बताता हूँ कि मॉड्यूल्स क्या होते हैं, उसको यूज़ करके अपना मॉड्यूल्स क्रिएट करके हम लोग देखते हैं। आपको क्या करना है, बस सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और हम लोग स्टार्ट करते हैं। हम लोगों ने अपने पिछले वीडियो में ES6 के फीचर्स को कंप्लीट किया कंप्लीट किया था, कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है उनको कंप्लीट किया था। तो आपने ये वीडियोस नहीं देखी तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो अब हम लोग आ जाते हैं अपने VS Code को एंड ओपन कर लेते हैं VS Code, Visual Studio Code। यहाँ पे हम मॉड्यूल्स को सीखने के लिए एक फोल्डर बना लेते हैं नया। राइट क्लिक करेंगे, न्यू फोल्डर, एंड यहाँ पे दे देंगे JS module नाम से एक हमने फोल्डर बना लिया। JS module के अंदर हम कुछ फाइलें बनाएंगे HTML की और CSS की। CSS की तो नहीं बनाऊंगा क्योंकि ऐसा यूज़ नहीं है, HTML बनाऊंगा क्योंकि हम लोग इस बार अपना जो JavaScript है वो ब्राउज़र पे एग्जीक्यूट करेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे एक फाइल बना लेते हैं जिसके अंदर JavaScript लिखने वाले हैं। हमने यहाँ पे एक फाइल बना लिया जिसका नाम दे दिया main.js। ये हमारी मेन JS file होगी। एंड साथ ही साथ में हम लोग एक फाइल बना लेंगे index.html and यहाँ पे हम लोग अपना बेसिक HTML लिख लेंगे, परफेक्ट है। एंड इस बेसिक HTML में मैं यहाँ पे एक h1 लिख देता हूँ, this is my JS modules test, यहाँ पे मैंने लिख दिया है। एंड अब हम लोग राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हमारे पास I don't think हमारा लाइव सर्वर इंस्टॉल है, शायद मैंने री इंस्टॉल किया होगा विजुअल स्टूडियो कोड तो uh, हट गया है। तो मैं क्या करूँगा, फटाफट फटाफट हम लोग यहाँ पे चलेंगे एंड लाइव सर्वर को इंस्टॉल करेंगे, जिससे कि हम डायरेक्टली अपने HTML page को ओपन कर लेंगे। परफेक्ट है, हम इंस्टॉल कर देंगे एंड ये within a few seconds install हो जाएगा। तो वेट कर लेते हैं थोड़ा सा इंस्टॉल होने का। एंड यस, इंस्टॉल हो गया। एंड इंस्टॉल होने के बाद आप simply open with live server पे क्लिक करके एंड अलाउ पे क्लिक करके और अपना यहाँ पे ब्राउजर ओपन कर सकते हो। This is module test आ जाएगा परफेक्टली। अब हम लोग यहाँ पे JavaScript चलाएंगे इस फाइल में। JavaScript कैसे चलाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, इंस्पेक्ट पे चले जाएंगे एंड जो भी हम JavaScript लिखेंगे अपने उस पेज पे, चाहे इंक्लूड करें चाहे लिखेंगे, उसका लॉग्स हम लोग यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा मैं फॉन्ट बड़ा कर लेता हूँ जिससे हमारा यहाँ पे भी JavaScript में भी हमें बढ़िया दिखे। चलिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं यार, हम लोग अपने इस main dot J S file को अपने इस index dot index dot H T M L file में इंक्लूड करते हैं। उसके लिए हम लोग आएंगे हेड टैग के अंदर, या आप आ सकते हो बॉडी के जस्ट, बॉडी जहाँ क्लोज हुआ उसके जस्ट ऊपर, आप दोनों जगह पे इंक्लूड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। हम लिखेंगे यहाँ स्क्रिप्ट script and script tag में S R C S R C and यहाँ पे मेन डॉट जे एस लिख देंगे, दैट्स इट. अब हम जो मेन डॉट जे एस के अंदर जो भी कोड लिखेंगे सारा कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा जैसे ये फाइल इंक्लूड होगी। मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज आपने यहाँ पे लिखा है कंसोल डॉट लॉग एंड लिख दिया रेडी, भाई हम लोग रेडी हैं। एंड हम लोग जैसे यहाँ पे आएंगे आप देखोगे रेडी मैसेज आ गया। अब ये मैसेज अपने आप कैसे आ गया? ये मैसेज अपने आप इसलिए आ गया क्योंकि आ, हमारे लाइव सर्वर ने अपने आप से रीलोड कर दिया। आप यहाँ कुछ और प्रिंट करना चाह रहे हो या कुछ भी, जैसे अभी करंट डेट प्रिंट करना चाह रहे हो तो आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे console dot log and new date dot to string function use करेंगे, सेव करेंगे, सो अभी की डेट टाइम वगैरह आ जाएगा परफेक्टली। आई थिंक आपको समझ में आ रहा है अभी तक का। सपोज जब आप, अब एक मॉड्यूल्स के बारे में आपको समझाता हूं, तो मॉड्यूल्स बेसिकली होता क्या है, मैं कमेंट लगा के पहले लिखता हूं। मॉड्यूल्स मतलब एक प्रॉब्लम है, उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया इस मॉड्यूल की हेल्प से। प्रॉब्लम ये है कि जब आप कोई सॉफ्टवेयर बनाओगे, वेबसाइट बनाओगे या वेब एप्लीकेशन बनाओगे तो वहाँ पे बहुत सारा कोड होगा, कोड होगा तो कोई ज़रूरी नहीं आप सिंगल फाइल में उसको लिखोगे। सिंगल फाइल में अगर आप सारा कोड लिख भी देते हो तो मैनेज करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। कैसे मैनेज करोगे भाई? हो सकता है कि बहुत ज़्यादा कोड हो तो सिंगल फाइल में कैसे लिख के मैनेज कर सकते हो। सो, अगर आप कोई फंक्शन बनाते हो, ऑब्वियसली बात हम JavaScript में मोस्टली वेरिएबल्स बनाएंगे, तीन चार चीज़ बनाएंगे, वेरिएबल्स बना लेंगे, फंक्शंस बना लेंगे एंड या तो हम लोग क्लासेस ऑब्जेक्ट्स बना लेंगे, क्लासेस बना लेंगे। तो ये सारे जो फंक्शंस वेरिएबल बनाएंगे, मॉड्यूल्स हमें ये फीचर प्रोवाइड करता है कि हम लोग इन वेरिएबल और इन फंक्शंस और इन क्लासेस को हम किसी दूसरे फाइल में ले जा सकते हैं एंड उस फाइल को हम लोग मॉड्यूल बोल देंगे। मतलब हम अपने पूरे कोड को सेपरेट कर सकते हैं अलग अलग मॉड्यूल्स में मॉड्यूल्स में। मतलब हम जो कोड लिख रहे थे एक ही जगह पे, उसको हम लोग अलग अलग मॉड्यूल्स में, अलग अलग फाइल्स में लिख सकते हैं और दूसरे फाइल्स का कोड हम लोग अपने एक जगह कॉल कर सकते हैं। मैं फॉर एग्जांपल आपने आपने यहाँ पे एक वेरिएबल बनाना था, सपोज आपने लेट लेट वेर वन नाम से एक वेरिएबल बनाना था, तो आप क्या कर सकते हो कि इस वेरिएबल को किसी दूसरे फाइल में यूज कर सकते हो, यूज नहीं मतलब बना सकते हो, यहाँ पे यूज कर सकते हो। कैसे? फॉर एग्जांपल आपके पास एक और फाइल है जिसका नाम है यहाँ पे suppose Ram dot J S, Ram dot J S, and हम लोग क्या कर सकते हैं, ये वाला वेरिएबल उठा के अपने दूसरे मॉड्यूल में ले जा सकते हैं। ये यहाँ पे मैंने सिंपली रख दिया। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अब ये तो सिंपली मैंने एक एग्जांपल से मैं समझा रहा हूँ, ऐसे बहुत सारा कोड हो सकता है, बहुत सारे वेरिएबल्स हो सकते हैं, इवन बहुत सारे फंक्शंस हो सकते हैं। सपोज आपके पास एक फंक्शन है जिसका नाम है डिस्प्ले, ठीक है, डिस्प्ले नाम है, और वो क्या कर रहा है, कंसोल डॉट लॉग वो आपके वेरिएबल वन को डिस्प्ले कर रहा है, ठीक है, वेरिएबल वन को डिस्प्ले कर रहा है। ये फंक्शन हो गया। बहुत सारे क्लासेस हो सकते हैं एंड तमाम तरह की चीज़ें अलग फाइल में रख सकते हो, और यही हमारा मॉड्यूल बताता है कि भाई मॉड्यूल की हेल्प से हम अपने कोड को सेपरेट कर सकते हैं अलग अलग फाइल्स में।
लेकिन यूज़ कैसे करेंगे? यूज़ करने के लिए आपको दो कीवर्ड्स जानना ज़रूरी है। वो दो कीवर्ड्स हैं, एक होता है इंपोर्ट। इंपोर्ट के हेल्प से हम दूसरे फाइल से कोड को इंपोर्ट करते हैं अपने फाइल में, ठीक है। दूसरा होता है एक्सपोर्ट। जब हम फाइल बनाते हैं और हम चाहते हैं कि हमारा कोड किसी दूसरे जगह पे यूज होगा दूसरे फाइल में, तो उसको एक्सपोर्ट कर देते हैं। I think आपको समझ में आ रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज हमारे पास राम डॉट जे एस था ये वाला फाइल, एंड हम चाहते हैं कि ये वेरिएबल दूसरी जगह यूज होगा दूसरे फाइल में, तो हम इसको यहाँ से आके एक्सपोर्ट कर देंगे। अब हम लोग दूसरी जगह इस वाले वेरिएबल को इंपोर्ट कर सकते हैं और यूज कर सकते हैं। इसी तरह फंक्शंस को भी हम लोग एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब एक्सपोर्ट करने का मतलब ये इस फाइल से एक्सपोर्ट किया गया फंक्शन है, इसको हम लोग मेन जेएस में कॉल कर सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो हम इंपोर्ट करेंगे वेरिएबल और फंक्शन या फिर क्लास। तो हमें लिखना है इंपोर्ट एंड ब्रैकेट लिखना है, एंड then हमें लिखना है var1 अपने वेरिएबल का नाम। अगर फंक्शन भी चाहिए तो आप फंक्शन भी लिख दो। कहाँ से इंपोर्ट करना है, फ्रॉम, एंड फ्रॉम में आप अपनी फाइल का नाम लिख दो। अब हम लोग इस वेरिएबल और डिस्प्ले फंक्शन को यूज कर सकते हैं। तो अब देखो मैं यहाँ पे console dot log, not confirm, console dot log और यहाँ पे वेरिएबल वन को प्रिंट कर देता हूँ, and again console dot log, log तो करने की जरूरत नहीं, डायरेक्टली हम लोग डिस्प्ले फंक्शन को ही कॉल कर लेता हूँ। अब ये दोनों फंक्शन, ये दोनों वेरिएबल, सबसे पहले तो मैं इसको ऊपर रखता हूँ। ये वाला वेरिएबल वन है, आपने इस वाले पेज पे कहीं नहीं डिफाइन किया है क्योंकि ये इंपोर्ट हो रहा है दूसरे वाले फाइल से, राम डॉट जेएस से इंपोर्ट हो रहा है, एंड ये फंक्शन भी राम डॉट जेएस से ही आ रहा है, कॉल हो रहा है। तो ये हमने इंपोर्ट किया है। जब हमें यूज करना होगा तो हम दूसरे मॉड्यूल को, दूसरे मॉड्यूल के अंदर जो फंक्शनैलिटी उसको इंपोर्ट करेंगे, एंड उससे पहले हम लोग अपने मॉड्यूल, एक्चुअल मॉड्यूल के फंक्शनैलिटी को एक्सपोर्ट करेंगे, तभी यूज कर पाएंगे। जैसे आप यहाँ पे आओगे तो गाइस यहाँ पे एरर आ रही, can not use import outside a module. तो अब इस एरर को रिजॉल्व करेंगे हम लोग। कैसे रिजॉल्व करेंगे आपको बस समझना है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड सबसे पहले तो हम यहाँ पे राम डॉट जेएस करेंगे, ठीक है। जेएस नहीं करेंगे तो यहाँ पे एक दिक्कत आएगी, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इसको रिजॉल्व करने के लिए बेसिकली हम लोग, जब हम लोगों ने यहाँ पे अपना स्क्रिप्ट इंक्लूड किया है, यहाँ पे हम लोग एक एट्रीब्यूट यूज करेंगे टाइप, और टाइप में हम लोग वैल्यू दे देंगे मॉड्यूल। दैट्स इट, इतना काम हो गया। इससे हम, इससे मतलब ये चीज़ समझ जाएगा यहाँ पे जो भी इंटरप्रेटर है कि बेसिकली कि ये फाइल Modules को यूज कर रही है। तो अब हम लोग यहाँ पे आते हैं, तो अब एरर आप समझिएगा। अब एरर आ रही है, देखिए वो कह रहा है कि not found, Ram dot JS आपने लिखा नहीं तो राम नॉट फाउंड आ रहा है। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड सिंपल फिर से हम लोग यहाँ पे राम की जगह डॉट जेएस कर देंगे, सेव कर देंगे। एंड जैसे सेव करेंगे आप देखोगे मैसेज आ जाएगा। तो अब यहाँ पे देखो ये जो मैसेज आया है वो Ram dot J S second line से आया है, मतलब आपने यहाँ पे प्रिंट किया, और ये जो प्रिंट हुआ है वो हमारे दूसरे फाइल से प्रिंट हुआ है। इसका सिंपल सा मतलब होता है कि हाँ बिल्कुल यहाँ से हमारा मैसेज आ रहा है। अगर आप यहाँ पे लिखोगे कुछ कंसोल देते हो, सपोज हम यहाँ पे कंसोल डॉट लॉग दे देते हैं this is message from Ram dot J S files, ठीक है, एंड सेव कर देंगे तो आप देखोगे ये मैसेज यहाँ से आ जाएगा। इसका मतलब सिंपल सा मतलब है कि हम लोग अलग अलग फाइल्स में अपने कोड को अरेंज कर सकते हैं with the help of modules. यही चीज़ हमें इस वीडियो में आपको समझानी थी। आई थिंक आपको समझ में आ रहा होगा। एक्सपोर्ट करने के तरीके अलग अलग हो सकते हैं। आप यहाँ पे एक्सपोर्ट सिंपल से वेरिएबल को क्रिएट करते समय, फंक्शन को क्रिएट करते समय या क्लास को क्रिएट करते समय कर सकते हो, या अगर आप यहाँ से एक्सपोर्ट नहीं करना चाहते हो तो आप एक्सपोर्ट कीवर्ड लास्ट में लिख के एंड देन आप वेर वन कॉमा डिस्प्ले को एक्सपोर्ट कर सकते हो, तब भी आपका रिजल्ट चेंज होने वाला नहीं है, सारी चीज़ें सेम रहेंगी। एक और चीज़ आती है कि एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट, आप डिफ़ॉल्ट भी एक्सपोर्ट कर सकते हो। सपोज आपके पास एक क्लास है या एक फंक्शन है, my default function, my default function, and इसमें मैं कुछ लिखूंगा नहीं भाई, इसमें सिर्फ मैं कंसोल डॉट लॉग कर देता हूँ, this is my default function, ठीक है, सेव कर देता हूँ। एंड इसको मैं यहाँ से एज डिफ़ॉल्ट एक्सपोर्ट करूंगा तो यहाँ मैं लिखूंगा export default, export default, save कर दूंगा। अब एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट का मतलब होता है अब आपको यहाँ पे ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है। अगर आपको डिफ़ॉल्ट फंक्शनैलिटी चाहिए तो आप इंपोर्ट डायरेक्टली एंड यहाँ पे माई डिफ़ॉल्ट फंक्शन फ्रॉम, बाकी तो सारी चीज़ें same Ram dot J S and then अपना माई डिफ़ॉल्ट फंक्शन यूज़ कर सकता हूँ, माई डिफ़ॉल्ट फंक्शन को मैं यूज़ कर सकता हूँ। सेव करूंगा, सो आप देखोगे this is my default function, यहाँ पे हमारा आउटपुट आ जाएगा। दैट मीन्स अब आपको ब्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं है और एक से ज़्यादा आप यहाँ पे डिफ़ॉल्ट रख भी नहीं सकते। सपोज आप इस फाइल इसको भी डिफ़ॉल्ट बनाना चाह रहे हो, डिफ़ॉल्ट, तो आप देखोगे ओके ये गलत आई थिंक लगा दिया मैंने, ठीक है। एक्सपोर्ट से पहले हम लोग डिफ़ॉल्ट लगाते हैं यहाँ पे, export default, default and save कर देंगे एंड इसको भी हटा देंगे एंड सेव कर देंगे। अब हम लोग क्या कर सकते हैं भाई, अभी तक परफेक्टली चल रहा है एंड यहाँ पे आप देखोगे एरर आ रहा है duplicate export of default. That means कि दो बार डुप्लीकेट एक्सपोर्ट नहीं कर सकते आप, आठवीं लाइन पे भी डुप्लीकेट कर रहे हो। दैट मीन्स डिफॉल्ट हमारा एक बार ही एक्सपोर्ट होगा, बाकी एक्सपोर्ट आप अलग अलग तरीके से कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, बट डिफॉल्ट एक्सपोर्ट आपके पूरे फाइल में एक ही होना चाहिए। सो आई होप आपको समझ में आया होगा। आपको मैंने चीज़ सिखाई कि कैसे हम लोग अपने फाइल्स में कोड जो लिख रहे हैं JavaScript का उसको अलग अलग फाइल्स में लिख सकते हैं, ऐसा मॉडल उसको कैसे इंपोर्ट और एक्सपोर्ट कर सकते हैं। आप एक्सपोर्ट करने के तरीके अलग अलग हैं, इंपोर्ट भी आप अलग अलग तरीके से कर सकते हो। यहाँ पे सिंपल सा तरीका हम लोगों ने इंपोर्ट करने का यूज़ किया। आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आई, आई होगी जो मैंने समझाया। तो अब से आप क्या कर सकते हो, आपको एक ही फाइल में लिखने की कोड कोड को लिखने की जरूरत नहीं है। आप अपने फाइल्स में जो कोड लिख रहे हो उसको आप अलग अलग फाइल्स में मॉड्यूलराइज कर सकते हो, अलग अलग मॉड्यूल्स बना सकते हो और काम कर सकते हो। आई थिंक इस वीडियो में आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन सीखने को मिलेगी। चलिए मैं मिलता हूँ नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ गाइस, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटा जरूर दबा लीजिए, जिससे कि लेटेस्ट वीडियोस आपको मिलती रहें। चलिए बाय बाय।